19 अक्टूबर और 20 अक्टूबर का दिन सिंह राशि के लोगों के लिए कैसा रहेगा? जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इन दो दिनों के singh Rashifal के बारे में। ये दो दिन आपके लिए कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या होगी, नक्षत्र क्या होंगे, कौन सा ग्रह राशि बदलेगा और किन ग्रहों का प्रभाव सबसे अधिक आपको अपनी दिनचर्या में देखने को मिलेगा। तो आपके जीवन से जुड़ी हर एक जानकारी मैं दूंगी, शिक्षा, स्वास्थ्य, करियर, नौकरी, दुकान, हर एक चीज़ के बारे में। तो चलिए जानते हैं इन दो दिनों के तिथि नक्षत्र के बारे में। अभी जो 19 अक्टूबर है ये बुधवार का, गुरुवार का दिन है और शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि यानी पांचवा नवरात्र है। ज्येष्ठ नक्षत्र रहेगा और सौभाग्य योग के साथ दिन की शुरुआत है, लेकिन उसके बाद बन जाएगा शोभन योग। शोभन योग के जो स्वामी होते हैं गुरु बृहस्पति होते हैं और गुरु बृहस्पति का ही ये दिन है, तो ये बहुत ही अच्छा संयोग यहाँ बन गया है। चंद्रमा वृश्चिक राशि में है शाम तक, उसके बाद चंद्रमा धनु राशि में प्रवेश कर जाएंगे। सूर्य तुला राशि में आ चुके हैं, बुध भी तुला राशि में आ चुके हैं, पहले से केतु यहाँ विराजमान है, तो त्रिग्रह योग तो बना ही है, साथ में बुधादित्य राजयोग भी बना हुआ है। इसके अलावा बनेगा यहाँ रवि योग। अब 20 अक्टूबर शुक्रवार का दिन, शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि, मूल नक्षत्र रहेगा और अतिगण नाम का योग बनेगा। ये दिन चंद्रमा जो है धनु राशि में रहेंगे और सूर्य तो हैं ही तुला राशि में, बुध और केतु के साथ त्रिग्रही योग बना रहे हैं, बुधादित्य राजयोग बना रहे हैं। चित्रा नक्षत्र में रवि योग भी इस दिन बना हुआ है। तो ये हो गई हमारी ग्रहों की स्थिति। अब इन्हीं के आधार पर चलिए जानते हैं कैसा समय ये आपके लिए रहने वाला है। पहले बात करूंगी 19 अक्टूबर के बारे में। 19 अक्टूबर का दिन आपके स्वास्थ्य के लिहाज से बहुत ही शानदार दिन रहेगा। ये समझ लीजिए कि ये जो दिन है ना, ये हर तरीके से आपके लिए शानदार होने वाला है। आपका एक व्यवहार है कि आप बड़े दानशीलता वाले हैं और ये जो व्यवहार है जो इस तरह के कामों से जुड़े रहते हैं, उनके लिए ये जो कार्य है ये छुपे हुए आशीर्वाद की तरह कार्य करता है। यानी ये आपको ऐसे आशीर्वाद को सिद्ध करके देता है जिससे आप हर एक चीज़ से दूर रहते हैं जो चीज़ें आपको नुकसान पहुंचाती हैं, हर खराबियों से दूर रहते हैं और अच्छाइयाँ आपके जीवन में आती हैं। जो इस राशि के जातक लघु उद्योग करते हैं, छोटा मोटा कोई बिजनेस करते हैं, आज उनको किसी की सलाह बड़ी काम की मिल सकती है और उनकी सलाह से ही आपको आर्थिक लाभ होने की ज़्यादा संभावनाएं भी बनती दिख रही हैं। आज आप किसी ऐतिहासिक सैर सपाटे पर जा सकते हैं, कोई मॉन्यूमेंट्स आप देख कर आ सकते हैं जहां आपको काफ़ी अच्छा भी लगेगा और इससे आपके बच्चों को, आपके परिवार के सदस्यों को साथ ताजगी ज़रूर मिलने वाली है। कुछ लोगों के लिए जल्दी ही शहनाई बजने का भी योग है, जल्दी ही आपके जीवन में शहनाई बजने वाली है। और कुछ दूसरे जातक हैं जो ज़िंदगी में रोमांस का नया अनुभव कर पाएंगे। आपके लिए आज बहुत सक्रिय और लोगों से मेलजोल भरा दिन रहने वाला है।
आज स्थितियाँ ऐसी होंगी कि लोग आपसे कुछ अच्छी राय भी मांग सकते हैं। जो भी आप कहेंगे और वो उसे बिना सोचे मान लेंगे। यानी ये आपका एक रुतबा है, जो जैसा आप उनको बोल रहे हैं, समझा रहे हैं, वो आपकी बात मानेंगे। आपका जो एक अंदाज है हंसने हंसाने का अंदाज, वो आज बहुत बड़ी पूंजी भी साबित होगा। और आपके जीवन साथी को खुश करने के लिए तो आज जो है बहुत ही ज़्यादा अच्छा दिन है। आज आपका वैवाहिक जीवन बहुत शानदार होने वाला है। धन संपत्ति को लेकर भी चीज़ें हैं। मैं कह सकती हूँ आज 95 परसेंट चीज़ें आपके फेवर में रहेंगी। हर एक चीज़ें आज आपको संतुष्टि देने वाली होंगी, संतोष देने वाली होंगी। चंद्रमा की जो वृश्चिक राशि की ये स्थिति है, ये आज आपके हर एक चीज़ों में इस चीज़ की सुनिश्चितता करेगी कि आप अपने जीवन के हर क्षेत्र में कुशलता से काम कर सकें। सामाजिक स्थितियाँ हो गई, चाहे आउटगोइंग आपकी बड़ी करिश्माई हो सकती है और कुछ ऐसे कार्यक्रमों में भी आप शामिल हो सकते हैं जो मन को शांति देने वाले होते हैं। कुछ चीज़ें जो हैं जो अद्भुत समय, एक एक ऐसा अद्भुत समय होता है जब आप कुछ बोलते हैं तो वो चीज़ें पूरी हो जाती हैं और ऐसे ही अद्भुत समय में आपकी बोली हुई कोई कामना पूरी हो सकती है। आपके लिए आज शुभ रंग जो रहेगा लाल रंग रहेगा। लाल रंग का आप वस्त्र का प्रयोग करें और शाम को चार बजे से आज आपके लिए बहुत ही अच्छा समय होने वाला है। चार बजे के बाद आप अपने कुछ ज़रूरी कामों को पूरा कर सकते हैं। और साथ ही आज किसी रसूखदार व्यक्ति से आपकी मुलाकात होगी, जहां आप काफ़ी अच्छा महसूस कर पाएंगे उनसे मिलकर। आपके अंदर एक नई ताजगी, नया जज्बा देखने को मिलेगा उनसे मिलकर। तो कुल मिलाकर ये दिन मैं कह सकती हूँ बहुत अच्छा दिन है। पांचवा नवरात्र है। माँ दुर्गा की आराधना करें, माँ दुर्गा आपके जीवन में हर समय खुशियों की भरमार रखेगी। अब आ जाते हैं बीस अक्टूबर की। तो बीस अक्टूबर ये छठा नवरात्र है। चंद्रमा इस दिन धनु राशि में आ चुके हैं। धनु राशि के चंद्रमा की स्थिति जो है वो आपकी सोच को सकारात्मक रखेगी। आपकी राशि के स्वामी केतु के साथ बैठे हैं, साथ में बुध के साथ हैं। बुध के साथ तो बुधादित्य राजयोग बना रहे हैं और त्रिग्रही योग भी बना हुआ है। अब यहाँ जो स्थिति है ना वो पंचम भाव में हो जाती है। पंचम भाव में संतान का थोड़ा सा ध्यान रखें, संतान को स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां हो सकती हैं। देखिए पंचम भाव क्या है। पंचम भाव की जो ये स्थिति है चंद्र की, ये आपके व्यापार के लिए व्यापार के लिए बहुत अच्छी है। ये आपके जो प्रेम जीवन है उसके लिए बहुत अच्छी है। लेकिन सीधे मैं बात करूंगी आपकी राशि के स्वामी की, जो तीसरे भाव में मौजूद हैं। तो भाई बहनों के साथ थोड़ी सी बॉन्डिंग बनाकर चलें, क्योंकि अभी ये राशि परिवर्तन हुआ था आपकी राशि के स्वामी का, तो ये क्या करेगा, थोड़ी दुविधा डाल सकता है। तो थोड़ा सा इस पर बस ध्यान दें, बाकी चीज़ें आप अपने हिसाब से करेंगे, अच्छे से चलेंगी। मिलकर, सबके साथ मिलकर काम करेंगे ना तो अच्छा रहेगा और तभी आप करियर की नई ऊंचाइयों को छू पाएंगे।
आपने कुछ योजनाएं बनाई थी, लंबे समय से कुछ उद्देश्यों को आप प्राप्त करना चाह रहे थे, तो उनमें भी सफलता मिलेगी। आज आपको वित्तीय लाभ होता हुआ भी दिखाई दे रहा है। किसी भी काम को नए तरीके से करने का जो साहस है वो आपको सफलता दिलाने वाला है। बस अपनी सोच को आपको सकारात्मक रखना है, तो इसके नतीजे भी आपको बेहतर मिलेंगे। यहाँ तक कि अगर आप चाहें कि वर्तमान आर्थिक स्थिति आपकी बढ़े, मजबूत हो, तो आप में इतनी क्षमता है कि समय के साथ आप अपने लिए इच्छित फल प्राप्त कर सकते हैं। अपनी सोच को बस दायरा बढ़ा दें, अपनी सोच का सृजनात्मक सोच रखें, कुछ नया सोचें। आप, आपको जो अवसर मिलते हैं उन अवसरों को संभालने की कोशिश करें। कई बार होता है कि अवसर हाथ से निकल जाते हैं, तब आपको बात समझ में आती है और तब उस बात को समझने का कोई फ़ायदा नहीं। आज आप किसी बहुमूल्य संपत्ति की प्राप्ति भी कर सकते हैं किसी भी तरीके से। परिवार में सदस्यों के साथ प्रसन्नता बनी रहेगी। कोई विवाह चल रहा था तो वो भी आज किसी वरिष्ठ की मदद से सुलझता हुआ दिखाई देगा। आपको, आपकी माता को कुछ आंखों संबंधी परेशानी हो सकती है और अगर पहले से है तो उनका ध्यान रखें, वरना आपको भागदौड़ करनी पड़ सकती है। शाम को आपके घर में कोई अतिथि आ सकते हैं, तो अतिथि आगमन का भी योग बना हुआ है, जिसमें कुछ धन खर्चा भी हो सकता है, तो थोड़ा सा उस पर भी कंट्रोल आप करके रखेंगे तो अच्छा रहेगा। और पार्टनर आप, आपसे आज किसी तरह की मांग कर सकता है, तो उनकी मांगों को भी आज आपको पूरा करना होगा। तो काफ़ी व्यस्तता भरे ये दिन होने वाले हैं। वैसे शुक्रवार का दिन है, काफ़ी अच्छा दिन है। आज किसी आ, कोई लाल गाय दिख जाती है या लाल कुत्ता दिख जाता है ना, तो उसको थोड़ा सा भोजन ज़रूर दे दें, वो आपके पारिवारिक जीवन में खुशियों को कई गुना बढ़ा देगा। बाकी दिन जो है वो काफ़ी अच्छे रहने वाले हैं और नवरात्र के दिन भी चल रहे हैं, तो अगर हो सके तो दुर्गा सप्तशती का पाठ करें, ये पाठ आपके जीवन में बाहर लेकर आएगा। और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।